आरक्षण से बेटा समधी और वो अपने जीत करके जाते हैं। आरक्षण नहीं होता तो कुत्ता नहीं पूछता Jitanram Manjhi जी को। वह कहते हैं कि विकास दिखाई नहीं देता। और जब आरक्षण की बातें आती है तो आरक्षण के खिलाफ में बोलते हैं। मैं आदर जरूर करता हूं, समाज के वरीय नेता हैं, परंतु उनको शर्म होनी चाहिए कि जिस आरक्षण से अपने जीत के जाते, बेटा जीत के जाता, समधी और समधिन की बात करते हैं, उस आरक्षण पर अगर केंद्र की सरकार Jitanram Manjhi जी को, हम तो जानते हैं एज का असर है, केंद्रीय मंत्रालय मिल गया है, इनसे तो कुछ होने जाने वाला है नहीं, एज फैक्टर है, बोलना क्या चाहिए, बोल क्या रहे हैं, उनको समझ में नहीं आता कि बिहार के अंदर तेजस्वी प्रसाद यादव पर बोलना मतलब बिहार के तमाम आम लोगों पर बोलना।
समझी है। जी। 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 Bihar Ek Soch के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, बिहार विधानसभा चुनाव से पहले बिहार की सियासत में सरगर्मी तेज हो गई है और बयानबाजी भी खूब हो रही है। हम बात करेंगे आज हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के संरक्षण Jitanram Manjhi की। देखिए, Jitanram Manjhi ने आज पटना एयरपोर्ट से बिहार के नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav पर सीधे निशाना साधते हुए उन्होंने कहा है कि Tejashwi Yadav को कुछ दिन में दिखाई थोड़े देता है, यानी कि इशारों इशारों में Tejashwi Yadav को Jitanram Manjhi ने उल्लू कहा है। देखिए, इसी पर हम बात करेंगे और बिहार के कई ऐसे मुद्दे हैं, प्रशांत किशोर को लेकर भी चर्चा करेंगे, नीतीश कुमार की भी चर्चा होगी और एक तरफ जो बीजेपी लगातार Tejashwi Yadav पर हमलावर है उस पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ तेजस्वी प्रसाद यादव के करीबी और आरजेडी कोटे से हरसिद्धि के पूर्व विधायक राजेंद्र राम जी मौजूद हैं। सर, सबसे पहले आपका स्वागत है।
धन्यवाद आपको और आपके चैनल को भी।
Tejashwi Yadav मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि बिहार पिछले सत्रह साल से कहाँ एक नंबर पर है, फिस्टी राज में आता है। Jitanram Manjhi कह रहे हैं कि उनको कुछ दिखाई देता है।
देखिए, मुख्यतः नेता के बयान को तो मैं नहीं देखा हूँ, व्यस्त है, परंतु सत्रह वर्षों की चर्चा हुई है।
जी। जी।
बेहतर बिहारी और बेहतर बिहार की कामना हमारे नेता पहले से करते रहे हैं और निश्चित तौर पर जो सत्रह माह की सरकारें, सत्रह साल की जो सरकारें रही है, वादे की बात करती, डेवलपमेंट की बात करती और स्मार्ट सिटी की बात करता।
जी। जी।
तो हम तो देखते हैं कि बिहार के अंदर कौन सा स्मार्ट सिटी बना।
हमारे नेता बोले थे, बिहार को जरूरत है गांव को स्मार्ट बनाने की जरूरत है। गांवों के अंदर मजदूर किसान जो रहते हैं, जिनकी हालत आज भी बद से बदतर है, शैक्षणिक व्यवस्थाओं के संदर्भ में जो सरकारी विद्यालयों की स्थिति बनी हुई है, स्वास्थ्य विभाग के तमाम सेंटरों की स्थिति जो बनी हुई है, तमाम क्षेत्रों में जिस तरह से फिस्टी बिहार हुआ है, उस संदर्भ में अगर नेता चाहते हैं कि बेहतर बिहार और बेहतर बिहारी बिहार के अंदर हो, बिहार के अंदर ही बिहारियों को काम मिले, बिहार के लोगों को बेहतर रोजगार मिले, बेहतर शिक्षा और स्वास्थ्य मिले, तो इस संदर्भ में अगर कहीं से ऐसा लगता हो Jitanram Manjhi जी को, हम तो जानते हैं एज का असर है, केंद्रीय मंत्रालय मिल गया है, इनसे तो कुछ होने जाने वाला है नहीं, एज फैक्टर है, बोलना क्या चाहिए, बोल क्या रहे हैं, उनको समझ में नहीं आता कि बिहार के अंदर तेजस्वी प्रसाद यादव पर बोलना मतलब बिहार के तमाम आम लोगों पर बोलना।
जी। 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 जी।
बिहार के एक एक लोगों के हृदय में तेजस्वी प्रसाद यादव जी बसते हैं। सत्रह वर्षों में जो नहीं हुआ, सत्रह माह के अंदर जो जिम्मेवारियां मिली उप मुख्यमंत्री के रूप में, उन तमाम विभागों के अंदर जो बेहतरी के लिए काम करने का काम नेता प्रतिपक्ष ने किया उप मुख्यमंत्री के रूप में, उतना ही नहीं, डेवलपमेंट की बातें तब होती है जब रोजगार व्यवसाय की बातें होती है।
जी।
जो आदरणीय नीतीश कुमार जी कहते थे, गाली शब्द में बोलते थे कि वेतन कहाँ से आएगा, नौकरी कहाँ से लाएगा, उन्हीं के हाथों से सत्रह माह के कार्यकाल में तकरीबन पांच लाख सरकारी नौकरियों की नियुक्ति पत्र तेजस्वी प्रसाद यादव की जी नीतीश कुमार के हाथों से बंटवाने का काम किया और साढ़े चार लाख सरकारी नौकरियां को प्रक्रियाधीन रखे, सभी विभागों में बेहतर काम प्रारंभ किए।
जी। हम्म।
लेकिन सत्रह माह के अंदर जब लगा जो यह गठबंधन की हमारी सरकार थी, बेहतर चल रही थी, तो भाजपा और एनडीए के लोगों को लगा कि जो तेजस्वी का रफ्तार है डेवलपमेंट का, बेहतर सोच का, बेहतर बिहार को बेहतरी देने का, इससे घबराहट में आकर के नीतीश जी से चाचा तो पलटते रहे हैं। अब हम नहीं कहते, लोग ही कहता है कि चाचा पलटू हैं। तो चाचा को पलटने की आदत है, और चाचा को भी ये बात लगा, ये चाचा जी को लगा कि तेजस्वी की रफ्तार जो है वह बिहार के एक एक लोग पसंद करने लगे हैं, विकास करने की जो तौर और तरीके हैं, इससे घबराहट में आकर के नीतीश जी पलट करके एनडीए के तरफ गए। और उसमें अब सत्ता के लोलुपता, चाहे उनको बाबा साहेब की संविधान नहीं दिखती, जिस आरक्षण से बेटा समधी और वो अपने जीत करके जाते हैं, आरक्षण नहीं होता तो कुत्ता नहीं पूछता Jitanram Manjhi जी को, वह कहते हैं कि विकास दिखाई नहीं देता। और जब आरक्षण की बातें आती है तो आरक्षण के खिलाफ में बोलते हैं। मैं आदर जरूर करता हूं, समाज के बड़े नेता हैं, परंतु उनको शर्म होनी चाहिए कि जिस आरक्षण से अपने जीत के जाते, बेटा जीत के जाता, समधी और समधिन की बात करते हैं, उस आरक्षण पर अगर केंद्र की सरकार, भाजपा की सरकार, एनडीए की सरकार प्रतिघात किया, उस समय पलटी मारते हैं, उनके नजरों में दूसरा चीज दिखता है। हम तक कहे Jitanram Manjhi जी से कि आप सरकार में लगातार हैं, किस परिस्थिति में बैकलॉग बचा था? क्योंकि उस समय शैक्षणिक क्षमता जो होनी चाहिए थी वह अनुसूचित जाति के अंदर नहीं थी, जो सीटें हिस्से की आती थी वह बच जाता था। जब कुछ 18 जातियों में कुछ जातियां अनुसूचित जाति के जब पढ़ करके उस लायक हुए हैं तो उनको छांट करके फिर वैसे लोगों को देने की प्रयास हो रही है जिनके अंदर अभी शैक्षणिक योग्यताओं की कमी उन बेईमानों के वजह से है जो बेईमान कदापि जो है गरीबों का विकास नहीं चाहते। आरक्षण रहते Jitanram Manjhi जी इस मांग को करें कि आरक्षण रहते जो 18 जातियों में पिछड़ा हुआ अनुसूचित जाति के लोग हैं उसके लिए स्पेशल शैक्षणिक कार्यक्रम चलाओ, ये स्पेशल स्कूल चलाओ, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा दो, और उनके अंदर वह योग्यता डेवलप करके और फिर आरक्षण की जो हिस्से होती है उन्हें मिलना शुरू हो जाएगा। इन बातों पर नहीं बोलेंगे। Jitanram Manjhi जी को एक ही चीज ड्यूटी दिया गया है, लालू जी पर कुछ बोलते रहो, तेजस्वी जी पर बोलते रहो, और इसी ड्यूटी के बदले तो उनको केंद्र में जगह मिला है, तो वो अपनी ड्यूटी निभा रहे हैं, वहाँ नौकरी कर रहे हैं केंद्र के अंदर, सत्ता में हिस्सेदारी नहीं। आदरणीय Jitanram Manjhi केंद्र सरकार में नौकरी कर रहे हैं और नौकरी के बदले काम उन्हें दिया गया है कि बिहार के भविष्य के रूप में तेजस्वी प्रसाद यादव जी जो आने वाले दिन के लिए एक बिहार को रोशनी देने वाले मजबूत नेता हैं, उनके ऊपर सवाल लाते हैं, न आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी पर सवाल लाते हैं। केंद्र की नौकरी करते रहें, न उनको आरक्षण से मतलब है, न बिहार से मतलब है, न बिहारियों से मतलब है।